हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो मेरे प्रिय साथियों, आज की चर्चा का विषय है मंथली राशिफल, यानी कि मासिक राशिफल दिसंबर 2023 का। तो साथियों, जब मासिक राशिफल की चर्चा चल ही रही है, बात हो ही रही है इसके ऊपर, तो आपको हम ग्रहों से भी थोड़ा सा स्थिति से अवगत कराना चाहेंगे। और अगर राशिफल की बात हो और ग्रहों की बात ना हो तो ये भी इनकम्प्लीट एक तरीके से डिस्कशन है हमारे मुताबिक, क्योंकि जो भी रिजल्ट्स हमेशा मिलते हैं, हम बारह लगन राशि के जो जातक हैं इस पृथ्वी पर, उनको सबको ग्रहों की जो वर्तमान स्थिति होती है, उस समय जो ग्रहों की स्थिति चल रही होती है, उसी आधार पर प्राप्त होते हैं। अब क्योंकि हम चर्चा कर रहे हैं आपके साथ दिसंबर के राशिफल की, दिसंबर 2023 में क्या होने वाला है, तो वही होगा जो ग्रहों की स्थिति होगी दिसंबर के महीने में। अब दिसंबर के महीने में स्थिति क्या होगी उससे हम आपको संक्षेप में जरूर अवगत कराएंगे। वैसे ग्रहों की स्थिति से अवगत कराने से पहले इतना आपको जरूर बताना चाहेंगे साथियों कि हमने नवंबर के राशिफल की जब आपके साथ बात की थी तो हमने उस समय आपको ये बताया था कि जो ग्रहों की स्थिति पिछले काफ़ी समय से काफ़ी ख़राब चल रही थी, या उनके द्वारा अशुभ योग बनाए जा रहे बने हुए थे, या उनकी स्वयं की स्थिति कई ग्रहों की कमज़ोर थी, वीक थे वो, उन्हीं के कारण जीवन में अशुभ परिणाम अधिक प्राप्त हो रहे थे जातकों को। लेकिन नवंबर के महीने से स्थिति में सुधार होना शुरू हुआ है, जो दिसंबर के माह तक होगा। तो काफ़ी सुधार देखने में मिला है। अब सुधार का क्या मतलब होता है? सुधार का मतलब होता है कि बेटर रिजल्ट्स, बिल्कुल। तो ये चीज़ें तो अब आपको चर्चा के दौरान ही पता लगेंगी जब हम डिस्कस करेंगे आपके साथ कि डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में आपको किस किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा बनती हैं, उसी के विषय में बताएंगे आपको। तो साथियों, ये भी बता दें साथ ही साथ कि ये जो राशिफल है लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और आपकी सुविधा के लिए हमने ठीक हमारे पीछे स्क्रीन पर चार्ट को डिस्प्ले कराया हुआ है। ये चार्ट जो है आप धनु लगन राशि के जो हमारे जातक हैं उनका चार्ट है, क्योंकि आज के इस कार्यक्रम में हम धनु लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उन्हीं के ही विषय में बात करेंगे और बताएंगे कि ये दिसंबर 2023 आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो साथियों, ये जो चार्ट आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, इसमें ग्रहों की स्थिति को बहुत ही स्पष्ट रूप से दर्शाया गया, कौन सा ग्रह किस घर में बैठा हुआ है, किस ग्रह के साथ उसकी युति बनी है, संबंध बना के रखा हुआ है और किस राशि में है। लेकिन इसके अतिरिक्त भी कुछ ऐसे ग्रह हैं जो अपना राशि परिवर्तन करने वाले हैं इस महीने में। तो हम ये सारी जो ग्रहों से संबंधित पोजीशन है ये इससे अवगत कराएंगे आपको बहुत संक्षेप में। तो आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हुए आरंभ करते हैं आप धनु लगन राशि के जो जातक हैं उनके मासिक राशिफल के विषय में चर्चा। तो आरंभ करेंगे सूर्यदेव से। देखिए सूर्य जो है अभी आपके चार्ट में द्वादश भाव में बैठे हुए हैं, धनु लगन राशि के जो हमारे जातक हैं, और अपने मित्र के घर में बैठे हैं, वृश्चिक राशि में बैठे हैं और मित्र के साथ बैठे हैं। अब क्योंकि सूर्य जो हैं आपके चार्ट में वो नवम भाव भाग्येश हैं, भाग्य भाव के स्वामी हैं और अपने परम मित्र मंगल के साथ बैठे हैं। और मंगल भी जो हैं वो भी एक तरीके से पंचमेश भी हैं और द्वादशेश भी हैं, दोनों ही हैं। तो मंगल अपने घर में बैठे हुए हैं, उन्हीं के साथ सूर्य भी हैं। लेकिन सूर्य बैठे तो हैं, बहुत अच्छा योग है, लेकिन सूर्य जो है ये अपने 16 तारीख को, 16 दिसंबर को राशि का परिवर्तन करेंगे और ये अपनी स्वयं की राशि वृश्चिक से निकल करके अपनी मित्र राशि धनु में प्रवेश करेंगे लगन भाव में, यानी कि जहाँ पर 9 लिखा हुआ है बुध वहाँ पर विराजमान है, वहाँ पर इनकी एंट्री 16 दिसंबर को होगी और माह के अंत तक ये वहाँ पर बने रहेंगे। और जब ये 16 तारीख को वहाँ जाएंगे तो 16 तारीख से लेकर 28 तारीख तक इनके समग्रह बुध के साथ इनकी युति बनेगी, संबंध बनेगा। और मंगल के साथ भी इनकी युति बनेगी 27 दिसंबर से। क्यों? मंगल भी अपना राशि परिवर्तन करेंगे 27 दिसंबर को, वो भी अपनी स्वयं की राशि वृश्चिक से निकलेंगे द्वादश भाव से, और वो भी लगन भाव में जाएंगे अपने मित्र के घर में, धनु राशि में, बृहस्पति की राशि में। और फिर ये 27 तारीख से महीने के अंत तक इनका भी संबंध अपने परम मित्र ग्रह सूर्य के साथ बनेगा। लेकिन यहाँ पर एक थोड़ा सा डिसएडवांटेज ये हो गया, मंगल वैसे तो एक अच्छा योग बना, लेकिन सूर्य के साथ रहने से एक ये कमी आ गई मंगल में, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लोज हो गए सूर्य के मंगल, तो इस वजह से ये अस्त हो गए। <clears throat> चाल तो इनकी मार्गी है, चाल तो सीधी चल रहे हैं, लेकिन ये अस्त हो चुके हैं, कंबस्ट हो गए। ये थोड़ा सा एक माइनस पॉइंट है मंगल के साथ। और कोई भी ग्रह जब सूर्य के ज़्यादा नज़दीक आता है तो वो अस्त हो जाता है, कंबस्ट पोजीशन में चला जाता है। और अस्त का मतलब तो आप समझते ही हैं कि अस्त जो चीज़ हो गई उसका एक तरीके से कोई महत्व नहीं रह जाता है ज़्यादा। यही ग्रहों के साथ भी है। तो मंगल के विषय में भी हमने आपको बताया। अब आपको बताना चाहेंगे बुध ग्रह के विषय में। देखिए बुध ग्रह तो माह के आरंभ से ही बैठे हुए हैं अपनी समराशि धनु में लगन भाव में, लेकिन क्या है कि ये 1 तारीख से 13 तारीख तक तो इनकी पोजीशन काफ़ी अच्छी है, यानी कि माह के मध्य तक ही समझ लें हम। और 13 दिसंबर को ये उल्टी चाल चलना आरंभ कर देंगे, वक्री स्थिति में आ जाएंगे, रेट्रोग्रेड। और उसके बाद फिर ये 17 दिसंबर को पश्चिम में, वेस्ट में कंबस्ट पोजीशन में चले जाएंगे, अस्त भी हो जाएंगे।
तब से इनकी स्थिति काफ़ी कमज़ोर हो जाएगी और फिर ये 28 तारीख को अपना राशि का परिवर्तन करते हुए अपनी समराशि धनु से निकल करके अपनी मित्र राशि मकर में प्रवेश कर जाएंगे सेकंड हाउस में। नहीं, क्षमा करें, क्षमा करें, ये आगे जाने के बजाय क्योंकि ये वक्री स्थिति में रहेंगे, रेट्रोग्रेड कंडीशन में रहेंगे, तो कोई भी ग्रह जब उल्टी चाल चलता है और अपना राशि परिवर्तन करता है तो वो आगे जाने के बजाय पीछे जाता है। तो ये वृश्चिक राशि में प्रवेश इनका होगा वापस, जहां से ये आए हैं धनु राशि में, उसी राशि में पीछे द्वादश भाव में ये चले जाएंगे बुध 28 दिसंबर को, और महीने के अंत तक ये वृश्चिक राशि में ही रहेंगे। अब आगे बात करेंगे शनिदेव की। शनि जो है आपके चार्ट में थर्ड हाउस में मौजूद है, तृतीय भाव में, और ये बड़ी अच्छी स्थिति में है साथियों। मार्गी भी है, उदय भी है और अपनी स्वयं की राशि कुंभ में भी है, तो बहुत अच्छी पोजीशन में बैठे हैं, थर्ड हाउस में बैठे हैं और इसी प्रकार बने रहेंगे पूरे माह। राहु की बात कर लेते हैं। राहु जो है वो भी फोर्थ हाउस में अपनी समराशि मीन में बृहस्पति के घर में बने रहेंगे पूरे माह, इसी प्रकार जैसा आप देख रहे हैं चार्ट में। बृहस्पति की बात कर लेते हैं। बृहस्पति जो है वो भी अपनी मित्र राशि मेष में पंचम भाव में बने हुए हैं और बने रहेंगे इसी प्रकार पूरे माह। लेकिन ये उदयावस्था में तो है, लेकिन ये मार्गी नहीं है, वक्री स्थिति में है, उल्टी चाल अभी ये चल रहे हैं। और ये 31 दिसंबर को जाकर के डायरेक्ट पोजीशन में आएंगे, यानी कि मार्गी होंगे। और जब ये 31 दिसंबर को मार्गी होंगे उदय होने के साथ साथ, तब इनके आगे आने वाले समय में और बेटर रिजल्ट्स इनसे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं जातकों के लिए, सभी के लिए। अब बात करेंगे केतु ग्रह की। केतु ग्रह भी जो है टेंथ हाउस में आपके चार्ट में अपनी सम राशि कन्या में बने हुए हैं और बने रहेंगे पूरे माह। अब आगे आते हैं शुक्र की बात कर लेते हैं। देखिए शुक्र ग्रह भी जो बहुत अच्छी पोजीशन में आ गए, अपनी स्वयं की राशि अपने ही घर में अपनी राशि तुला में इलेवेंथ हाउस में बैठे हुए हैं, वो मार्गी भी हैं और उदय भी हैं, बहुत अच्छी पोजीशन में है। लेकिन 25 दिसंबर को ये अपना राशि का परिवर्तन करेंगे और ये अपनी तुला राशि से निकल करके अपनी सम राशि वृश्चिक में ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे। तो मेरे प्रिय साथियों, ये थी वो ग्रहों की स्थिति जिससे अभी हमने आपको संक्षेप में अवगत कराया है। इन ग्रहों की ही स्थिति के आधार पर आपको रिजल्ट्स की प्राप्ति होगी। अब किस किस प्रकार के रिजल्ट्स की कहाँ कहाँ और कैसे कैसे होगी, इसकी अब हम चर्चा आपसे विस्तार से करेंगे, डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले बात करेंगे आपके प्रोफेशन यानी करियर को लेके। तो सब सबसे पहले करियर के विषय में बात करना चाहेंगे और बताना चाहेंगे कि हमारे जो आप धनु लगन राशि के जो जातक हैं, मित्र हैं, आपका करियर किस दिशा में जाने वाला है इस दिसंबर 2023 में। तो मेरे साथियों, आप धनु लगन राशि के जो जातक हैं, आपको बताना चाहेंगे कि देखिए चैलेंज तो आपके लिए आते रहेंगे, बहुत स्मूथ चीज़ें चलें, इनकी संभावना तो बहुत ना के बराबर है। परेशानियां, दिक्कतें, चैलेंजेस ये सब चलते रहेंगे। लेकिन एक बात और भी है, माह के आरंभ से लेकर विशेष रूप से माह के मध्य तक का जो समय होगा, आपके आजू बाजू आपके सामने कितने ही चैलेंज आए, कितनी ही दिक्कतें आए, कितनी ही आपको अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित परेशानियों का सामना क्यों ना करना पड़े, लेकिन सबसे बड़ी जो तारीफ वाली बात है वो ये है आपके केस में कि आप इन सभी चैलेंजेस को या परेशानियों को या कठिनाइयों को या समस्याओं को अपने बुद्धि के द्वारा बहुत आसानी से हल कर लेंगे। इन सारी चीज़ों को बुद्धि के द्वारा चीज़ों को हल करते जाएंगे और आगे बढ़ते चले जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप कहीं ट्रैप हो जाएं, फंस जाएं कि भाई अब तो मैं फंस गया इसमें, अब क्या करें, कैसे इस समस्या से बाहर निकलें। ऐसी स्थिति आप बनने ही नहीं देंगे, क्योंकि ग्रहों का सपोर्ट आपको मिल रहा है। एक तरफ जहां आपके लिए चैलेंजेस हैं, वहीं दूसरी तरफ आपके सामने सॉल्यूशन भी ग्रह आपको दे रहे हैं। ये बहुत बड़ी बात होती है। समस्या तो वहां आती है कि जब चैलेंजेस आए और हम कितनी ही कोशिश क्यों ना कर लें, कितना ही एफर्ट क्यों ना डाल दें, लेकिन हमारे सारे एफर्ट जब वो बेकार चले जाते हैं, फेल हो जाते हैं और रिजल्ट नहीं आता, तब समस्या असली वहाँ पर पैदा होती है। लेकिन आपके केस में ऐसा नहीं है। और मैंने जैसा कहा विशेष रूप से माह के मध्य तक तो आप चीज़ों को बहुत आसानी से सॉल्व करते चले जाएंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे। और साथियों ये भी आपको बताना चाहेंगे कि देखिए, जहाँ तक इनकम का प्रश्न है, इनकम आपको बहुत अच्छी होगी, पूरे माह होगी। जो भी इनकम में पहले कमी रही है, इस दिसंबर के महीने में आपको इनकम बहुत अच्छी होने वाली है। मतलब पैसा आप अपने हाथ में आपको दिखेगा और मनी सेविंग भी आप कर पाएंगे पर्याप्त मात्रा में, अगर प्लान करके आप अपना कहीं पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं या सेव करना चाहते हैं तो ज़रूर कर पाएंगे। अब बात करेंगे आपसे सुख सुविधाओं की। देखिए, सुख सुविधाओं का तो ऐसा है साथियों, बताना चाहेंगे आपको कि सुख सुविधाओं का जो है मिला जुला आपको लाभ प्राप्त होता रहेगा पूरे महीने। ना तो बहुत अधिक लाभ ले पाएंगे, ना ऐसा है कि भाई आप ले ही ना पाएं लाभ, फैसिलिटीज अवेल ही ना कर पाएं, तो अवेल तो करेंगे, लेकिन कभी ज़्यादा कभी कम। ये इस तरीके का महीना रहेगा आपकी सहूलियतों को देखते हुए, यानी कि सुख सुविधाओं के लिए। और आपको एक बात यहाँ पर और बताना चाहेंगे, वो ये कि देखिए आप अपने कार्य क्षेत्र में जो भी आप कार्य करें, दूसरों के ऊपर आंख बंद करके विश्वास बिल्कुल ना करें, वरना वहां आप धोखा खा जाएंगे। बिल्कुल आपको विश्वास नहीं करना है और जो भी कार्य आपने करना है अपनी या करवाना है अपनी प्रेजेंस में कराएं उस कार्य को, किसी के ऊपर डिपेंड ना हो, किसी को असाइन ना करें कि भाई ठीक है मैं थोड़ा सा बिजी हूँ या मैं उधर लगा हुआ हूँ या इधर मेरी इन्वॉल्वमेंट हो रही है, आप थोड़ा इसे संभाल लेना, मैनेज कर लेना। अगर ऐसा आप करेंगे ना तो इसकी चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि आपके साथ कुछ चीटिंग हो जाए या आपका कार्य वो जानबूझ करके बिगाड़ दिया जाए, बाद में फिर आपको उसके लिए पछताना पड़ सकता है। तो इस बात से सावधान रहिएगा। इसके अतिरिक्त मैं उन लोगों से भी बात बताना चाहूँगा, धनु लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, कि यदि आपका कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित मामला फंसा हुआ है या आपका चल रहा है तो वहाँ पर भी बहुत सावधान रहने की आपको आवश्यकता है। कोई भी डॉक्यूमेंट्स बिना रीड किए हुए, बिना गो थ्रू किए हुए आप उसको ना तो उस पर सिग्नेचर करें, ना ही उस मैटर को लेकर के आगे बढ़ें, यानी कि किसी के गुड फेथ में आकर के सिग्नेचर नहीं मारने हैं। सारा चीज़ अपने आंखों से देखें, पढ़ें, समझें, उसके बाद कुछ स्टेप लें आगे, वरना वहाँ पर भी परेशानी आ सकती है, इसकी भी संभावना है। और जहाँ तक हो सके अगर कोई आपका मुकदमा आदि चल रहा है, कोई केस वगैरह कहीं है कोर्ट में, चाहे कहीं पर भी है, तो आप जहाँ तक हो सके कोशिश ये करें कि उसकी डेट को एक्सटेंड करा दें तो ज़्यादा अच्छा है। अगर यही 25 दिसंबर के बाद की अगर आप डेट लेते हैं तो उसमें आपको बड़ा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। साथियों, अब आपसे आगे बात करेंगे प्रेम संबंधों को लेकर के कि आपके कहीं प्रेम संबंध बने हुए हैं, आपका अफेयर चल रहा है या आप लिव इन रिलेशनशिप में हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि इस महीने आप धनु लगन राशि के जातकों के लिए ये महीना कैसा रहने वाला है इस कार्य के लिए, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि देखिए, आपके लिए सबसे पहली बात तो ये है कि जब आप ही अपने मित्र के प्रति इतने ईमानदार हैं तो दूसरा कैसे आपके प्रति मतलब धोखा आपको दे सकता है, ये तो इसकी संभावना तो बहुत ना के बराबर हो जाती है। अगर हम कोई चीट करेंगे किसी के साथ तभी तो इस बात की हम उम्मीद कर सकते हैं कि आगे हमारे साथ भी चीट होगा। जब हम पूरी तरह से ईमानदार हैं, ऑनेस्ट हैं, तो दूसरा भी ऐसे ही होगा। और यही सब आपके केस में भी है। ऐसा आपका मित्र आपके प्रति पूरा वफादार रहेगा और आप अपने मित्र के साथ अब उसकी मित्रता को भी भरपूर तरीके से एंजॉय करेंगे, क्योंकि आपका भी रोमांस जो है ना, ये दिसंबर का महीना पूरा एंजॉय कराने वाला है। अपने रोमांस को लेकर के इस काफ़ी आप रोमांटिक रहेंगे, रोमांस आपके अंदर रहेगा और इसको आप एंजॉय भी करने वाले हैं। जहाँ तक शादी विवाह का प्रश्न है तो देखिए, शादी का तो अभी योग नहीं है आप धनु लगन राशि के जातकों के लिए। अगर आप कोई ऐसी प्लानिंग रखते हैं कि भाई शादी जल्दी नियर फ्यूचर अगर आप करना चाहते हैं तो अभी उसकी पॉसिबिलिटी तो नहीं है, कैसा योग नहीं बन रहा है, तो मैं कैसे कह सकता हूँ कि भाई शादी कर लें। अगर करना भी चाहेंगे तो उसमें फिर काफ़ी हिंड्रेंसेस, ऑब्स्टेकल्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं और काम भी नहीं बनेगा। अब आगे बात करेंगे धनु लगन राशि के जो हमारे मित्रगण हैं कि जो विवाहित हैं, यानी कि जिनका विवाह हो चुका है, चाहे वो महिलाएं हैं चाहे पुरुष हैं, आपका वैवाहिक जीवन बहुत सुख में रहेगा, विशेष रूप से 28 दिसंबर तक। 1 दिसंबर से 28 तारीख तक का जो समय है ये आपके वैवाहिक सुखों का आनंद लेने का समय है। बहुत अच्छा समय आपका पास होने वाला है। बात करेंगे परिजनों की कि पारिवारिक संबंध आपके कैसे रहने वाले हैं। साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा पारिवारिक संबंध आपके सामान्य से मध्यम रहेंगे और 28 दिसंबर के बाद से ये संबंध और भी बेहतर होंगे परिजनों के साथ। बात कर लेते हैं संतान पक्ष की कि भाई धनु लगन राशि के जो जातक हैं उनकी संतान से उनको क्या किस प्रकार के परिणाम मिलेंगे। मैं आपको बता दूं, मध्यम से और जो ऊपर का लेवल होता है, मध्यम का मतलब होता है कि भाई मिले जुले, और मिले जुले से ऊपर होता है गुड रिजल्ट्स, यानी कि आपको अपनी संतान की ओर से, अपने बच्चों की तरफ से अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति होगी इस महीने। स्टूडेंट्स की बात कर लें, स्टूडेंट्स भी अच्छा परफॉर्म करेंगे, अच्छे रिजल्ट्स उनको प्राप्त होंगे, सफलता प्राप्त करेंगे। अब बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। देखिए, अगर आपने अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखा तो निश्चित रूप से हेल्थ आपको धोखा देगी, ये आप मान के चलें। बहुत स्पष्ट रूप से हम ये बात बोल रहे हैं, हम कोई इफ और बट नहीं लगा रहे हैं यहाँ पे, बस सीधा सीधा बोल रहे हैं कि अपनी हेल्थ का, अपनी सेहत का जरूर ध्यान रखिए आप धनु लगन राशि के जातक, अन्यथा आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। हाँ, ये ज़रूर है कि 25 दिसंबर यानी twenty fifth of December onwards आपका हेल्थ इंप्रूव करेगा।
साथियों, ये तो रहा आपका मंथली राशिफल धनु लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके लिए। अब हम आपको वो छोटे कुछ उपाय भी देना चाहेंगे जिनको आप बहुत आसानी से कर लेंगे और आप जब इनको करेंगे तो आप निश्चित रूप से कुछ और बेटर रिजल्ट्स प्राप्त कर पाएंगे दिसंबर के महीने में। और किस चीज़ से संबंधित, मान लीजिए कहीं अगर आप निर्णय लेना चाह रहे हैं या स्टूडेंट्स हैं उनको कोई दिक्कत छोटी मोटी आती है पढ़ाई से रिलेटेड समस्या आ रही है, ये सभी लोग करें ऐसा। ये जो उपाय हम देने जा रहे हैं, इस उपाय को उपाय ये करना है आपने कि मंगलवार के दिन आपने गुड़ चने का प्रसाद चढ़ाना है हनुमान जी को, और बंदरों को भी गुड़ चना आप खिलाएं। हनुमान चालीसा का पाठ करें, बजरंग बाण करें, हनुमान अष्टक का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें। ये आप जरूर करें। हनुमान जी की प्रतिमा के आगे आप सरसों के तेल का या चमेली के तेल का या तिल के तेल का दीपक जरूर जला लें। ये काम भी आप जरूर करें। तो अगर आपने ये किया तो आपकी काफ़ी हद तक समस्याएं जो हैं, और अगर और कर सकते हैं तो गुरुवार के दिन आप केले के वृक्ष की पूजा कर लें। और अगर पूजा भी नहीं कर सकते हैं तो आप धनु लगन राशि के जातक केसर का तिलक जरूर अपने माथे पर, अपनी जिह्वा पर, अपनी नाभि पर नित्य प्रतिदिन लगाएं प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात। और ये तिलक लगा करके ही घर के बाहर निकलिएगा, सारे कार्य आपके बिगड़े हुए कार्य भी बनेंगे और कार्य आपके बिगड़ेंगे भी नहीं। तो प्रिय साथियों, ये था आप धनु लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका दैनिक, क्षमा करें, मासिक राशिफल, मंथली राशिफल दिसंबर 2023 का। आपको पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करेंगे तो दूसरे भी लोग इस जानकारी का कुछ अच्छा लाभ ले पाएंगे। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी हमारे वीडियोज़ एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं उन सभी की जानकारी आप तक पहुंचे और वो वीडियोज़ भी आप तक पहुंचे, तो फिर उसके लिए आप बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर दें। तो साथियों, इसी के साथ अब हम इस कार्यक्रम का समापन करना चाहेंगे। यहाँ पर अपनी वाणी को भी यहाँ पर देना चाहेंगे विराम और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेनी चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।